तो चुछ करने वाले एक्सराइज 10.5 की एक्सराइज 10.5 तो 10.5 निक्ता आपनी पोला वीदर देख लो तो 10.5 शुरू करने से पहले कुछ इस कॉंसेट है कि आप लोगों वह समझते हैं कि या कॉंसेट है कि अधिया ना यहां पर जो एंगल बनता है तो डबल होता है उसकी अपने आले एंगल का कैसे सामने वाले इंगल का देखतो यह यहां मालनो यह से उस्ट इसकी इसफ वहरे क्रते अन्य के वाले इंगल को होगा क्कि और तिक्ट कैसे मालो यह स्टो है डाट अगल क्या होके ना कि यहां पर 50 दिन का हुआ है ठीक है एक और देखे हैं ज़रा फिर से मालों यह इस तरीके से बन रहा है यहां यहां पर 70 डिग्री है तो यह कितना डिग्री का हुआ है अब जब भी आप इस प्रवड़ी का यूज करोगे तो आपको लाइन आप होनी चीए दा एंगल सब्चेंडेंट बाइदी आर्क एंद सेंटर ऑप दिस तर्कल इस डबल ठीक है यहां पर सेंटर पे जो एंगल बनता है जो एंगल बनता है वह डबल होता है क्या होता है डब अब डबल में देखो बहुत सब्सक्राइब कर लेंगे यह डबल होता है आपने अपोधिक उसके सामने जो एंगल बना उसका डबल है मालो यहां पर पचास तुहां में क्या होगा आप ऐसे इधर सकता है तो यहां पर क्या होगा एक तुचालिस क्लियर अब इसी के ऊपर जानके समस्क्राइब एक और एक जाम्मली के चल्ब मालो यहां पर आप तिक है यहां पर एक सो अब बताव क्या होगी सब क्लियर है सब्सक्राइब करें क्हीं नए सब्सक्राइब करें क्यों चालीसी की ओढ़ा पर जो होता है इसका रिमेस्नी कोशिन का लेकिन आपको यह पर ज्यान करना है दोनों ही कोशिन के अंदर ये सब्सक्राइब तो इसके सामने इन इस वाले अंगल नहीं है यह उपर की और यह उप्र इसका इसका डबल है यह तो इसका डबल यह तो यह थोड़ी नहीं होगा यह किसकादपल होगा इसका यह वाला जो इसकादफल होगा एले का ता में ये अंकल पता घ्यांगे चार में surrounds करेंगे कि बन्ता है तूर करी कि बहुत दीडिगा होता है कियल तो है वाला है diffam इसके बाद नेक्स्ट यूप जो चारीज नटा देंगे 120 कैसे करें मैंने आगे 220 तो इसका मतलब यह जो एंगल होगा वो कितने का होगा 200 क्लियर है आए बास उतमें तो प्रालब मुझे कॉंसर्ट क्लियर होना चाहिए तभी कॉस्टन होगे इसके बाद नेक्स्ट ट्रूप जो टॉपिक है वो देख लेते हैं दादूचे देखो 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 अंक्र सपयंगे सब्सक्राब अंग आप आप अंग में एक हिससे पर अगर कोई दो एंगल बन रहे हैं, दो कौन बन रहे हैं, तो बहुत दो नों कि दो नहीं क्या आपने आपस में? बराबर, इक्वल होते हैं एक लिए तो धाने समझते हैं तो यह तो यह बहुत काम हाईगी, अभी क्योश्चन करेंगे तो क्लियर हो गया एक बार फिर से को रेक्स पोश्चन लेकि चलते हैं यारी की एक ही ब्रत के ब्रत खंट पर बने कौन अब यसा क्या होते हैं प्राबर क्लियर हो गया क्लियर है प्राबर से यह लिख लो दोनों पापिक अपने पापिक में